गुद मॉर्णिंग क्लास थर्ग ओके पिटा, नौव वे कन स्टार्ट एक्टिवीजी टू पे पुट साइन है आपके पास, ठीक है? जो ग्रेटर देन होगा उसकी तरफ हम फेस करते हैंगे, ओके? सबसे पहले आपके पास है टर्म 735 और इदर वाली साइड है 1488 तो अब 100 वाली टर्म बड़ी हुई है, 1000 वाली? अफकोर्स 1000 वाली होगी, तो साइन किदर आजागे ग्रेटर देन का 1488 क्योंकि यह क्या था? 735 तो 1000 वाली बड़ी हुई, तो हमने 1000 वाली की तरफ क्या करे ना? उसका ग्रेटर देन का फेस नेक्स्ट है, यह है 9178 और इदर क्या है 178 तो बड़ा कौन सा हुआ? 9178 क्योंकि 100 छोटा होता है और 1000 बड़ा होता है नेक्स्ट इदर है 4213 और इदर क्या है 5075 4000 बड़ा हो यह 5000, अफकोर्स कौन सा बड़ा होता है 5000 तो फेस किदर होगा greater than का 5000 किदर अब इदर देखो, यह है 1234 और इदर भी कितना है 1234 तो साइन किसका आएगा equals to, means दोनों क्या है? equals इदर है 640 और इदर है 1446 तो बड़ा कौन सा हुआ? 1446 नेक्स है 7015 और इदर है 7638 इदर है 15 इदर है 638 तो बड़ा कौन सा हुआ? 7638 नेक्स सेमन्थ है 5620 और इदर है 5620 और इदर है 5320 बड़ा कौन सा हुआ? 621 इधर है 999 इधर है 4175 so greater than is 4175 your next is 6175 and there is 3175 so which is a greater this one is greater so 6175 is greater than 63175 clear so this is your activity 2 now we can start activity 3 okay next next activity 3 page number 22 activity 3 question first part rewrite the number in ascending order in the boxes provided okay जो भी आपको numbers given है इसको आपने ascending order में लिखना है जो भी आपको box given है clear ascending order है ascending order means a means art art means आपने छोटे से बड़े की तरफ जाना है ascending order clear सबसे पहले है आपके पास number given है 4 7298 7297 920 and 7029 अब आप इन में से सबसे बड़ चोटा कौन सा है क्योंकि यहां पे 7002 है यहां पे 7002 है यहां से देखो यह है 7029 clear क्योंकि बाकी क्या थे 7298, 7290, 7920 तो सबसे चोटा कौन सा हुआ 7029 अब next देखो इधर है 298 इधर है 290 इन दोनों में से चोटा हुआ ना तो कौन सा चोटा हुआ 7290 इधर आएगा 7290 इधर आएगा 7290 इधर आएगा 7298 लास्ट कौन सी टर्म है जो सबसे ग्रेड़ देर है 7920 तो लास्ट भी आएगी 7920 यह अरेंज हो गए ascending order में next देखो 8960 9680 6890 and 6980 अब यह तो 8 और 9 है यह तो बड़े हैं अब यह दोनों 66 वाले हैं तो यह है 6890 और यह है 6980 तो कौन सा चोटा हुआ 6890 तो इधर के आएगा यह और उससे बड़ा कौन सा यह वाला 6980 वो इधर प्लेस करती है अब इन दोनों में यह तो हमें देखके पता चल रहा है क्योंकि 8 जो है वो छोटा है और 9 क्या है बड़ा इधर हम लिख देंगे 8960 और इधर लिख देंगे 9680 next दी पार देखें यह है 6365 यह है 3656 यह है 5366 और यह है 3566 इन में सबसे चोटा कौन सा है 3 वाली टर्म्स है ना और 3 में देखो यह है 3566 और यह है 3656 इन दोनों में चोटा कौन सा है यह वाला यह वाली टर्म इधर प्लेस हो जाएगे next यह वाली 3656 तो यह यहाँ पे हो गए अब यह देखके पता चल रहा है यह 5000 है और यह 6000 है 5000 वाली दर हो जाएगे 5366 और next के आएगे 6365 अब लास्ट हम देखो डी पाट यह है 2009 यह है 2900 यह है 2900 यह है 2900 यह है 2590 इन में सबसे चोटा कौन सा है 2000 ना क्योंकि वाकि तो 900 ना है और यह 500 सम्थिंग है सबसे पहले आगा 2009 next 2590 क्योंकि यह 900 वाले है यहाँ पे आगे 2590 next is 2900 यहाँ पे आगे 2900 and last is 2900 यह था 900 और यह है 905 तो पहले 900 and next is 905 तो यह होगे right in ascending order ओके next है question rewrite the number in descending order यह आपको numbers given है आपने इसको descending order में रिखना है descending order means आपने greatest to smallest पे जाना है d means dog dog means बड़ा बड़े से छोटे की जब जाना है सबसे पहले है numbers given है आपको ए पार्ट में 6150, 7310, 8512 and 6142 इन में से सबसे बड़ा find out करना है यह हम easily find out कर सकते है यह कौन सा है 8512 तो हमने सबसे पहले का लिख देना है 8512 next इससे छोटा कौन सा है 7310 तो इदर place कर देना है 7310 उससे छोटा 6150 अब देखो यह terms दोनों similar थोड़ा सा reference है यह है 6150 यह है 6142 तो बड़ा कौन सा है इन दोनों में से 150 तो यहां पर आ जाएगा 6150 next last पर के आएगा 6142 अब यह किसमें arrange हो गए descending order में देखो पहले 8512 next 7310 next is 6150 and last is 6142 तो यह हो गए आपके arrange in descending order next B part यह है 7251 next 5512 next is 8235 and next is 6375 इन में से सबसे बड़ा कौन सा है 8 वाला ना क्योंकि 8235 हम सबसे पहले लिख लेंगे next उससे छोटा कौन सा है 7251 तो यहां पर क्या आगया 7251 अब 5 और 6 में कौन सा बड़ा है 6 वाला यहां पर आगया 6375 and last is 5517 अब देखो यह हो गए आपके arrange in descending order next C part यह तो बहुत easy है यह है 6000 यह है 4000 यह है 2000 and this one is 9000 इन में सबसे बड़ा कौन सा है obviously 9000 next 6000 next is 4000 and last is 2000 यह हो गए आपके descending order descending order means greatest to smallest यहां आप हो सकते हो biggest to smallest अब यह देखो यह थोड़े सिमिलर है यह है 3259 यह 3529 यह 3925 यह 3952 पहले तो यह देखते हैं यह दोनों ना क्योंकि यह तो 3200 something है यह 3500 something है लेकिं यह 3925 है और यह है 3952 इन दोनों में से कौन सी term बड़ी है 952 वाली तो सबसे पहले कौन सी आगई 952 वाली नेक्स्ट उससे चोटी कौन सी है 925 वाली 3925 वाली तो यह यह यहां पे place कर दी second नमबर पे अब यह देखो यह है 3259 और नेक्स्ट है 3529 तो कौन सी बड़ी है 3529 वाली वो लिख दी और लास्ट पे लिख दी 3259 तो यह है बच्चे आपके descending order means आप गए हो biggest to smallest की तरब ठीक है अब आपकी activity two and three finish है और आज आपने यहीं तक करना है neat and clean homework करना अपनी बुक पे ठीक है thank you have a nice day